बेकरी आइटम्स जो हम अक्सर बेकरी से ख़रीदते हैं, हम हमेशा सोचते हैं कि हम वो बना पाएंगे कि नहीं। तो गाइज़ आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ bakery style tutti frutti rusk यानी toast की रेसिपी। एकदम परफेक्ट तरीका बताऊंगी और मैं परफेक्ट मेजरमेंट के साथ परफेक्ट टेम्परेचर भी आपको बताऊंगी कि ये परफेक्ट रस्क घर पे कैसे बनते हैं। बिल्कुल एगलेस रेसिपी है और एकदम परफेक्ट बने हैं, स्वाद बहुत ही बढ़िया है। और अगर आप मेरी रेसिपी पसंद करते हैं तो प्लीज़ मेरी रेसिपीज़ को आगे शेयर करते रहिए। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। एक बोल में मैंने ले लिया है 1 Cup Maida और इसके साथ मैं ऐड करूँगी हाफ कप जितनी चीनी। ये पिसी हुई चीनी है। साथ में हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून baking soda और 1 टीस्पून baking powder. ये simple tutti frutti vanilla cake है और इसके बाद हम इसके रस्क बनाएंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, लेकिन सिर्फ चीज़ों का ध्यान रखना है। और अगर baking पक्की नहीं है ना तो तब भी आपको ये परफेक्टली आ जाएगा, क्योंकि आप इसे बिना अवन के भी बना सकते हैं। मैंने इसमें डाल दिया है 1/3 कप जितनी टूटी फ्रूटी। जी हाँ, टूटी फ्रूटी आपको लास्ट में नहीं डालनी है, बस इसी ड्राई ingredients के साथ इसे मिक्स कर देनी है। और अब मैं इसमें डालूंगी 1/4 टीस्पून जितना Pineapple Essence. मैं आपको आगे बताऊंगी मैंने Pineapple Essence क्यों लिया है। साथ में ऐड कर देंगे 1/4 कप जितना ऑयल। मैं oil Fortune light cooking oil use करती हूँ, जो कुकिंग में यूज़ करती हूँ वही मैं baking में यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसमें किसी तरह की कोई स्ट्रॉन्ग ओडर यानी स्मेल या टेस्ट नहीं होता। तो हमेशा याद रखें कि baking करते समय ऐसा ऑयल का इस्तेमाल करिए जिसमें स्ट्रॉन्ग टेस्ट बिल्कुल ना हो, वरना वो टेस्ट और स्मेल आपके केक में बैठ जाएगा। और अब इसी कप में मैंने ले लिया है दूध। देखिए थोड़ा-थोड़ा करके दूध आपको ऐड करना है और करीबन one sorry three fourth cup जितना टोटल दूध मैंने इसमें ऐड किया है। मैं हमेशा बताती हूँ कि, अ, जितना भी दूध है वो अलग-अलग मेजरमेंट्स में जाएगा, क्योंकि it depends कि आप कौन सा फ्लोर यूज़ कर रहे हैं, यानी आप आटा यूज़ कर रहे हैं, गेहूं का आटा, और या तो आप मैदा यूज़ कर रहे हैं, या कभी-कभी होता है कि हमारा जो भी, अ, मैदा या आटा है वो काफ़ी टाइम से हमने यूज़ नहीं किया, तो अगर वो पुराना हो गया है तो उसमें लिक्विड ज़्यादा जाता है। तो बस मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें दूध ऐड कर रही हूँ और एक ही डायरेक्शन में बैटर को मिक्स कर रही हूँ। अब आती है कि एसेंस की बारी। मैंने लिया था इसमें, अ, Pineapple Essence. अगर आपके पास Pineapple Essence हो या मिक्स फ्रूट एसेंस हो तो आप वही डालिएगा इस, क्योंकि इसमें बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आएगा, बहुत ही बढ़िया, यानी परफेक्ट रस्क लगेगा आपको टूटी फ्रूटी का। अगर आपके पास ये दो नहीं है तो आप वेनिला एसेंस यूज़ कर सकते हैं, और अगर पा-, आपके पास एसेंस है ही नहीं तो आप बस स्किप कर दीजिए एसेंस को।
और अब बैटर तैयार है तो मैंने एक लंबी सी मेरी baking डिश है, इसके ऊपर बैटर को फैला लिया है अच्छे से। और इसे मैंने bake किया है 180 डिग्री पे करीबन 25 मिनट्स के लिए। इसका जो ये बैटर है वो बहुत ही पतला आएगा। आप जो भी baking डिश यूज़ करें, बस इतना ध्यान रखना है राउंड नहीं होनी चाहिए। और ये लीजिए, मैंने केक को ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया था और ये परफेक्टली ठंडा हो चुका है। अब सबसे पहले हम इसके पीसेस करेंगे। जब अच्छे से ठंडा हो जाए तभी आपको इसके पीसेस करने हैं। मैंने नॉर्मल एक स्केल ले ली है जिससे हमारे जो पीसेस आएंगे रस के वो एकदम एक समान आएंगे, इसीलिए मैंने एक स्केल ले ली है और इसके मेजरमेंट से मैं पीसेस करूँगी। आप चाहे तो स्मॉल स्क्वायर वाले भी toast आते हैं बाज़ार में, वैसे कर सकते हैं। मैं थोड़े से लंबे बना रही हूँ और पतले पतले ताकि जल्दी से इसकी baking हो जाए। अब फिर से ऐसी डिश के ऊपर मैंने ये क्लीन करके पार्चमेंट पेपर लगा के ग्रीस करके इसे उल्टा रख दिया है। ये देखिए जो ऊपर वाला हिस्सा था मैंने वो नीचे जाने दिया है और ये नीचे वाला ऊपर। अब इसे हम 180 डिग्री पे करीबन 20 मिनट्स के लिए bake करेंगे। ये देखिए 15 मिनट्स के बाद ये ऊपर वाला हिस्सा एकदम डार्क हो गया है। तो फटाफट से बस अवन को ओपन करिए और विद इन अ सेकेंड आपको सारे के सारे इस तरह से पलटा देने हैं। डिश आपकी बहुत ही गर्म होगी तो आप आ, किसी क्लॉथ या किसका इस्तेमाल करके फटाफट से इसे पलटा दे। मैंने बोला है कि मैंने फिफ्टी सॉरी ट्वेंटी मिनट्स के लिए इसे टाइमर दिया था, तो फिफ्टीन मिनट्स के बाद इसे पलटा के फिर से जितनी भी फाइव मिनट्स मेरी बची है उसमें हम baking करेंगे। तो अवन को फटाफट बंद करके फिर से स्टार्ट कर देना है, यानी दोनों साइड्स आपको अच्छे से bake करनी है जब से एकदम कड़क ना हो जाए। टाइम आपका ज़्यादा लग सकता है, अगर आप कढ़ाई में bake करते हैं तब भी ध्यान रखें पंद्रह, बीस, अठारह कुछ भी हो सकता है, जब तक अच्छे से ऊपर की लेयर हार्ड ना हो जाए, यानी toast की जैसी होती है, बस वैसे ही आपको करनी है। तो है बहुत सिंपल। ये देखिए साइड्स भी एकदम अच्छे से उसकी bake हो चुकी है, यानी ब्राउन हो चुकी है। आप आवाज़ देख रहे हैं, मैं सारे के सारे इस तरह से कर रही हूँ और मैंने साउंड बंद कर दिया ताकि आपको लगे कि ये एक फुल प्रूफ वीडियो है, यानी रेसिपी है। तो आप भी अगर इसी तरह से मेरी रेसिपीज़ ट्राई करते हैं तो कमेंट्स के ज़रिए मुझे बताइए आपकी रेसिपी अच्छी बनी कि नहीं। आप कोई भी क्वेरी हो तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका तुरंत जवाब देती हूँ। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो उसे एक लाइक they दें और इसे आगे शेयर करते रहिए।